इन दिनों सभी स्मार्टफोन का यूज़ कर रहे हैं 5G सपूर्ट होने के बाद भी अकसर हमारा फोन बहुत स्लो हो जाता है और हम परिशान होने लगते हैं यदि आप भी नेटवर्क होने के बाद भी स्लो इंटरनेट से परिशान हैं तो ये खबर आपके काम की है आज हम आपको एंडरोइड स्मार्टफोन में 5G नेटवर्क की स्पीड बढ़ाने का तरीका बताएंगे जो आपके स्लो फोन की परिशानी को दूर कर सकता है अगर आपका इंटरनेट स्लो चल रहा है तो सबसे पहले फोन की सेटिंग चेक करें फोन की सेटिंग में नेटवर्क सेटिंग में जाएं और प्रिफर्ट टाइप आफ नेटवर्क को 5G या आटो सेलेक्ट करें इसके अलावा network setting में access point network यानी APN की setting भी चेक करें क्योंकि speed के लिए सही APN का होना ज़रूरी है APN setting के menu में जाकर setting को default रूप से set करें आजकल सभी smartphone 5G support वाले आ रहे हैं लेकिन बहुत सारे लोग network की समस्या से परिशान है तमाम telecom company देश के लगभग सभी शेहरों में unlimited 5G service दे रही है लेकिन इसके लिए 5G phone का होना ज़रूरी है इसके अलावा phone में मौझूद social media में नज़र रखें Facebook, X और Instagram जैसे एप speech कम कर देते हैं और data भी जादा खपत करते हैं इसके setting में जाकर autoplay वीडियो को बंद कर दें साथ ही phone के browser को data save mode पे set करें अगर उपर बताए गई सभी step को follow करने के बाद भी internet speed अच्छी नहीं मिल रही तो दोबारा phone की network setting को reset करें default network setting पर अच्छी speed मिलने की पूरी संभाव ना रहती है